जय हिंद दोस्तों, इस टॉपिक में हम आप लोगों को बताएंगे कि Lloyd के इन्वर्टर एयर कंडीशनर में अगर E5 का error code आ जाता है तो उसे हमें कैसे सॉर्ट आउट करना है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। सबसे पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि इन्वर्टर एयर कंडीशनर में हमेशा दो पीसीबी होती हैं। एक इंडोर यूनिट में पीसीबी लगी होती है जिसको हम लोग नॉर्मल पीसीबी बोलते हैं, और एक आउटडोर यूनिट में पीसीबी लगी होती है उसको हम लोग inverter pcb बोलते हैं। अगर आप लोग Lloyd के inverter एसी में काम कर रहे हैं और उसमें error code E5 आ रहा है तो आपको समझ जाना है कि जो आउटडोर में inverter pcb लगी हुई है उसी में कोई ना कोई फॉल्ट है। इंडोर में जो नॉर्मल पीसीबी लगी हुई है उसका कोई भी फॉल्ट नहीं है। तो आपको सबसे पहले आउटडोर में जो inverter pcb लगा हुआ है उसके एक एक कनेक्टर्स को चेक कर लेना है, कहीं लूज कॉन्टेक्ट तो नहीं है। और उसमें तीन सेंसर भी लगे होते हैं, उनको भी चेक कर लेना है कि कोई सेंसर तो नहीं कटा है या फिर कोई सेंसर ख़राब तो नहीं हो गया है। अभी हम आपको एक एक पीसीबी को दिखाएंगे, inverter pcb को भी दिखाएंगे और नॉर्मल भी पीसीबी को भी दिखाएंगे। फिर भी अगर कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो बहुत ही सावधानी पूर्वक inverter pcb को खोल के बाहर निकाल लेना है, फिर उसको किसी भी pcb repairing वाले को दिखा देना है। ये जो इंडोर यूनिट में नॉर्मल पीसीबी लगी होती है उसका सेंसर है, ये दूसरा सेंसर है, इसको रूम रिटर्न एयर सेंसर बोलते हैं। ये इसका डिस्प्ले हो गया, ये देखिए ये रिले हो गया, ये रिले है। और ये वाला पॉइंट कम्युनिकेशन वायर है जो कि आउटडोर से आता है, ये इसका न्यूट्रल पॉइंट हो गया। ये पॉइंट अर्थिंग के लिए बना दिया जाता है। ये नॉर्मल पीसीबी है, इंडोर यूनिट में लगी रहती है ये पूरी पीसीबी। ये देखिए जो रिले है इसका एनओ पॉइंट होता है, ये एक, और ये दूसरा वाला कॉमन पॉइंट होता है, ये कॉमन पॉइंट। हाँ, और ये ये जो पीसीबी देख रहे हैं यही inverter pcb है, आउटडोर यूनिट में लगी होती है, ये आउटडोर यूनिट में लगी होती है। ये इसके सेंसर्स दिख रहे हैं। हाँ, E5 के मैसेज आने पर हमें इसी में फॉल्ट ढूंढना होता है। ये देखिए ये एक सेंसर है, ये हमेशा डिस्चार्ज लाइन में लगा रहता है। ये दूसरा, ये कंडेंसर के लिए एयर कितना एयर फ्लो हीट फेंक रहा है उसके लिए लगा रहता है। और ये तीसरा सेंसर है, ये कैपिलरी के पास कॉइल में लगा रहता है, ये तीसरा सेंसर, इनको चेक कर लेते हैं। और ये जो कनेक्टर्स देख रहे हैं ये कंप्रेसर में जाते हैं, ये हमेशा डीसी करंट को भेजते हैं कंप्रेसर में। और ये वाला जो पॉइंट होता है ये देखिए ये न्यूट्रल पॉइंट है, ये हमेशा इंडोर यूनिट से आता है, ये ब्लू कलर वाला ये हाँ न्यूट्रल पॉइंट है। और ये रेड रेड वाला फेज है जो कि इन हमेशा इंडोर यूनिट से आता है और ये कम्युनिकेट होकर इंडोर यूनिट में जाता है। अगर कोई भी फॉल्ट होता है तो हमेशा यही कम्युनिकेट कर देता है इंडोर यूनिट को, तो E5 का मैसेज आ जाता है। ये देखिए इसी मशीन का ये पीसीबी खुला हुआ था, इसको रिपेयरिंग करके वापस इसमें लगाया जा रहा है। हाँ, ये बॉक्स होता है, अच्छी तरह से पैक होता है कि कभी इसमें पानी वानी ना जाए। इसके बहुत अच्छे से। ये देखिए यहीं पर ये यहाँ पर लगा होता है। ये देखिए ये सेंसर्स लगे हुए, ये ये सारे इसके कनेक्टर्स हैं। ये इंडोर यूनिट से वायर आए हुए हैं। ये ये देखिए एक सेंसर यहाँ पर लगा होता है। हाँ, एक सेंसर यहाँ कैपिलरी के पास कॉइल में लगा रहता है। ये एक सेंसर यहाँ पर लगा होता है। ये ये देखिए एक सेंसर यहाँ पर लगा होता है। हाँ, और एक सेंसर लगा होता है ये देखिए डिस्चार्ज लाइन में, कंप्रेसर से जो डिस्चार्ज लाइन निकलती है वहाँ पर लगा दिया जाता है एक सेंसर। हाँ, इसके डिस्चार्ज लाइन में लगा दिया जाता है। एक ये देखिए कंडेंसर के बाहर लगा दिया जाता है, कितना गर्म एयर फ्लो कर रहा है उसको वो रीड करता है। ये अभी इंडोर में आ गए, ये इंडोर का पीसीबी है। हाँ, ये इंडोर यूनिट में पीसीबी लगा होता है, ये नॉर्मल पीसीबी होता है। ये सारे कनेक्टर्स हैं, रिपेयरिंग के लिए गया था तो इसको वापस लगाया जा रहा है। सारे कनेक्टर्स देख लेंगे कौन कहाँ का है, उस हिसाब से इसी बॉक्स में इस पीसीबी को अच्छे से लगा दिया जाता है। हाँ, ये देखिए सारे कनेक्टर्स निकले हुए थे, अब इसको सही से वापस इस पीसीबी में लगा देना और इस पीसीबी को अच्छे से इसी बॉक्स में वापस बैठा देना है। ये देखिए ये सारे कनेक्टर्स निकाल लिए गए थे क्योंकि रिपेयरिंग के लिए पीसीबी गई थी। इसमें E5 का error code आ रहा था। हालांकि हमें पता था, हमें पता था कि इसकी नॉर्मल पीसीबी में कुछ भी फॉल्ट नहीं है, लेकिन रिपेयरिंग के लिए जब चेक करना होता है तो हमें दोनों पीसीबी ले जाना पड़ता है, दोनों ही पीसीबी, नॉर्मल पीसीबी और inverter pcb, साथ में रिमोट भी ले जाना होता है, तभी सही से वहाँ पर चेक हो पाता है कि इसमें क्या है। सारे कनेक्टर्स लगा के इसको अच्छे से अब मुझे पैक कर देना है, कभी भी लूज कांटेक्ट भी नहीं रहना चाहिए। अच्छे से सारे कनेक्टर्स को जो जहाँ का है वहाँ पर वापस लगा देना होता है। ये इसका डिस्प्ले है यूनिट का, ये देखिए ये सारे कनेक्टर्स लगाए जा रहे हैं। जो कनेक्टर्स जहाँ का है लगा दिया जाता है, वहीं पे लगा दिया जाता है। ये देखिए सारे कनेक्टर्स निकले हुए थे, अभी लगा दिए जाएंगे। ये सारे के सारे कनेक्टर्स लगा के इस मशीन को चालू कर दिया जाएगा। बस आपको इतना समझ लेना है कि जब भी कभी भी E5 का error code आए तो आपको समझ लेना है कि जो आउटडोर में inverter pcb है उसी में कोई ना कोई फॉल्ट है। बस आपको वहीं पे सारे फॉल्ट्स ढूंढना है, कोशिश करना है कि आप अच्छे से काम करें और आपको फॉल्ट मिल जाए। उसके बाद भी नहीं मिलता है तो फिर हमको पीसीबी की वापस बाहर निकाल के फिर से इसमें लगाना होता है। हाँ, ये देखिए सारे कनेक्टर्स लग गए, ये अब लगभग सारे कनेक्टर्स लग गए। अब इसको अच्छे से लगा के इसको पैक कर दिया जाएगा। हाँ, इसके बॉक्स को अच्छे से पैक कर देना है कि कभी अगर इसको सर्विस की जाए तो इसमें पानी वानी कुछ ना जाने पाए। ये देखिए पूरा लगा दिया। ये कॉइल है, इंडोर यूनिट है। तो।